नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एन स्पोर्ट्स एच डी 24 पर। दोस्तों, पहले मैच के हीरो रहे थे Shivam Mavi और Deepak Hooda. उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी। जिस तरीके से Deepak Hooda ने बैक टू बैक सिक्स लगाए श्रीलंका को, इससे जो है तो टीम इंडिया के भविष्य जो है तो तय होता है। यदि देश के युवा यंगस्टर खिलाड़ी अच्छे खेलेंगे तो टीम इंडिया अच्छी करेगी। और Shivam Mavi ने बता दिया और Deepak Hooda ने बता दिया कि हम न्यू प्लेयर नहीं, हम इंडिया के मजे हुए प्लेयर हैं, हमें मौका नहीं दिया गया उतना। टीम इंडिया के सभी, वैसे तो सभी खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, जिसके बदौलत पिछले मैच में इंडिया ने दो रन से जीत हासिल की थी श्रीलंका के दौर पर। आपने देखा होगा किस तरीके से Hardik Pandya ने अक्षर पटेल को लास्ट में बॉलिंग दिया, लेकिन अक्षर पटेल भी उस पर जो है तो खरे साबित उतरे, क्योंकि एक विश्वास था, एक रिस्क यदि देना सीख गए भारतीय टीम के यंगस्टर को तो सभी लोग जिम्मेदारी से निभाते हैं। तो यदि उनको मौके मिलते रहेंगे, बड़े मौके मिलते रहेंगे, तो वो बड़े मैचों में परफॉर्म करके देंगे। और पुराने खिलाड़ियों को आप रिप्लेस कीजिए, बड़े-बड़े नामों को आप रिप्लेस कीजिए, छोटे-छोटे जो खिलाड़ी हैं, जो बिग हिटर्स हैं, जैसे Ishankishan हो गया, शुभमन गिल भी अच्छी खेलेंगे। अभी पहला ही मैच उनका हालांकि बहुत ख़राब गया था, लेकिन आगे आने वाले मैचों में वो बहुत अच्छा खेलेंगे, क्योंकि शुभमन गिल ने न्यूजीलैंड में बहुत अच्छी खेल दिखाई थी, इसलिए हम शुभमन गिल के ऊपर भरोसा कर सकते हैं। Surya Kumar Yadav तो दिखाएंगे ही, संजू सैमसन ने पहले मैच में थोड़ा सा लैग किया, उन्होंने खराब शॉट सिलेक्शन के बदौलत उनको जो है तो बल्लेबाजी सही से नहीं कर पाए, लेकिन उनको एक, उनसे एक मिस्टेक बहुत बड़ा हुआ है जो कि उनके करियर के लिए भारी पड़ सकता है, जो कि एक लड्डू कैच था, उनको संजू सैमसन ने छुड़का है, छोड़ दिया था, उसको कैच छोड़ा था, जिसके वजह से संकट में पड़ गई थी टीम इंडिया। लेकिन हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को ऐसा मौका मिलता है, इसके बावजूद भी, भी, भी लेकिन संजू सैमसन को ज़्यादा हाईलाइट किया जा सकता है। संजू सैमसन को लोग बाग जो सेलेक्टर्स हैं, जो एक्सपर्ट हैं, संजू सैमसन को ज़्यादा हाईलाइट कर रहे हैं और ज़्यादा उन पर जो है तो झल्ला रहे हैं। लेकिन आपको नहीं पता होगा, आपको शायद पता हो बहुत सारे लोगों को कि इसी प्रकार से अर्शदीप सिंह ने भी किया था, जब मैच था पाकिस्तान के खिलाफ, लड्डू कैच टपकाया था। हालांकि उसमें विराट कोहली लास्ट में निकाल के ले गए, ले गए थे, लेकिन आप ध्यान कीजिए एक बार अर्शदीप, आर अर्शदीप सिंह ने भी ऐसे ही किया था ले वर्ल्ड कप में वो भी, लेकिन अर्शदीप को एकदम कंटिन्यू मौके मिलते गए थे, उनको ऐसा कोई नहीं बोला था। लेकिन जितना सोशल मीडिया में संजू सैमसन की जो है तो बुराई हो रही है, जितना चर्चे हो रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा है। इतना चर्चे नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्रिकेट में ऐसी बातें होती रहती हैं। कभी ना कभी आपने देखा होगा बांग्लादेश के खिलाफ जो है तो टीम इंडिया के जो वाइस कैप्टन थे के एल राहुल थे, उन्होंने लड्डू कैच टपका दिया था, विकेट के पीछे था, लेकिन उनको तो कोई कुछ नहीं कहा। और फिर उसी के बदौलत टीम इंडिया ने हार का सामना किया था, क्योंकि उसी बल्लेबाज ने ज़्यादा रन बनाए थे जिसका कैच जो है तो केएल राहुल छोड़े थे। तो ऐसी चीज़ें होती रहती है, इसलिए आप संजू सैमसन को जो है तो ब्लेम करना बंद कीजिए, क्योंकि वो अच्छे खिलाड़ी हैं और आने वाले समय में परफॉर्म करेंगे। Surya Kumar Yadav नो डाउट बहुत अच्छे खेलते हैं, वो उन्होंने भी हालांकि पहले मैच में रन नहीं बनाया, लेकिन उम्मीद है कि इस मैच में रन ज़रूर बनाएंगे। दीपक हुडा तो कमाल के खेले और अक्षर पटेल, यहाँ पे हर्षल पटेल ने भी अच्छी बैटिंग बॉलिंग किया है, लेकिन शिवम मावी की बहुत ज़्यादा तारीफ करनी होगी। मुझे तो लगता है कि शिवम मावी को ही मैन ऑफ the match मिलना चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्या शिवम मावी को मैन ऑफ the match मिलना चाहिए था कि नहीं। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, दीपक हुडा ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस किया था और वो जो है तो बहुत कम बॉल में बहुत ज़्यादा रन बनाए थे, अच्छे रन बना दिए थे, 200 के से ज़्यादा के स्ट्राइक रेट से जो है तो बैटिंग किया था, इसलिए उनका भी भागीदारी उतना ही है, क्योंकि टीम इंडिया सिर्फ दो रन से हारी है, इसलिए उनका भागीदारी बहुत ज़्यादा बन जाता है। यहाँ पे दो रन काफ़ी ज़्यादा मायने रखते हैं, इसलिए जो है तो दीपक हुडा बहुत अच्छे प्लेयर में माने जाएंगे और बहुत अच्छा किया था, इसलिए उनका श्रेय जो है तो उस दिन बढ़ जाता है। उमरान मलिक और यूजी चहल, ये भी बहुत गजब के खिलाड़ी हैं। हालांकि यूजी चहल ज़्यादा कुछ करे नहीं थे। अर्शदीप सिंह जो है तो उस मैच में खिलाया नहीं गया था, अर्शदीप सिंह को, वाशिंगटन सुंदर को भी नहीं खिलाया गया था, ऋतुराज गायकवाड़ को भी नहीं खिलाया गया था, लेकिन जितने भी लोगों को खिलाया गया था वो बहुत अच्छे परफॉर्मेंस करके दिए हैं। इस बार भी हम वही टीम कॉम्बिनेशन रखते हैं, Ishankishan और शुभमन गिल को ओपनिंग के तौर पर भेजेंगे और इसके बाद पर Surya Kumar Yadav को भेजेंगे तीसरे नंबर पर, और चौथे नंबर पर आएंगे संजू सैमसन, और पांचवें नंबर पर आएंगे Hardik Pandya, छठे नंबर पर आएंगे दीपक हुडा, सातवें नंबर पर आएंगे अक्षर पटेल, और फिर इसके बाद हर्षल पटेल, शिवम मावी, उमरान मलिक और यूजी चहल। यही हमारे होंगे ग्यारह खिलाड़ी जो कि परफॉर्म करेंगे अच्छे तरीके से इंडिया को और जीत दिलाएंगे। दोस्तों वैसे भी श्रीलंका की टीम अभी बहुत दिनों से जो है तो भारत में सीरीज नहीं जीता है। हालांकि श्रीलंका के तरफ भी बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेयर्स आए हैं, जिस तरीके से वहां के कैप्टन ने पिछले मैच में जो अपनी परफॉर्मेंस दिखाई थी, शनाका जो है तो 45-46 रन बनाए थे, उस दौरान ऐसा लग रहा था कि श्रीलंका की टीम जो है तो मैच जीत रही है। हालांकि लास्ट में भी ऐसा लगा था जब पिटाई करे हैं श्रीलंका के लोगों ने, लेकिन वो रन आउट जो है तो बहुत ही ज़्यादा सराहनीय था, जिसके वजह से श्रीलंका के जो लास्ट प्लेयर था वो आउट हो गया और श्रीलंका जीतते जीतते जो है तो बच गया। वहाँ के कौशल मेंडिस विकेट कीपर है, शनाका कैप्टन है, पथुम निशंका जो है तो बैट्समैन है, तीसरे नंबर पर आते हैं, धनंजय डिसिल्वा है, असलंका है और बी राजपक्षे हैं, हसरंगा है, करु करुणारत्ने हैं। बट जितने भी खिलाड़ी हैं बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, तो इसलिए जो है तो श्रीलंका को कम नहीं आंकना है। बहुत अच्छे खिलाड़ी है, वहाँ भी किसी भी तरह समय जो है तो पटखनी दे सकता है, इसलिए संभल के खेलना है। लेकिन इस मैच में इंडिया को जीतना चाहिए। यदि ये मैच जीती तो टीम इंडिया का सीरीज पक्का हो गया। दोस्तों आप टीम इंडिया के बारे में क्या सोचते हैं और आपके लिए एक क्वेश्चन है कि आज कौन सा खिलाड़ी सबसे ज़्यादा रन बनाएगा, आप कमेंट में जो है तो इसका आंसर पिन कीजिए। और ऐसे ही वीडियो के देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हम ऐसे ही क्रिकेट के खबरें और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाते रहें।